नागालैंड के मॉन जिले में एक के बाद एक गोलीबारी की तीन घटनाओं में सुरक्षा बलों की गोलियों से कम से कम चौदह लोगों की जान चली गई है, जबकि ग्यारह लोग घायल हो गए हैं। पुलिस ने रविवार को बताया कि गोलीबारी की पहली घटना शायद गलत पहचान का मामला था। इसके बाद हुए दंगों में एक सैनिक की भी मौत हो गई है। गोलीबारी की पहली घटना तब हुई जब शनिवार शाम कुछ कोयला खदान कर्मी एक पिकअप वैन में सवार होकर गन्ना खाते हुए घर लौट रहे थे और तभी यहां पर सुरक्षा बलों ने गोलियां चलाई। इस गोलियों में चौदह लोगों की जान चली गई है। सेना के जवानों को प्रतिबंधित संगठन national socialist council of Nagaland के युंग ओंग धड़े के उग्रवादियों की गतिविधि की सूचना मिली थी और इसी गलतफहमी में इलाके में अभियान चला रहे सैन्यकर्मियों ने वाहन पर कथित रूप से गोलीबारी कर दी, जिसमें छह मजदूरों की जान चली गई। पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि जब मजदूर अपने घर नहीं पहुंचे तो स्थानीय युवक और ग्रामीण उनकी तलाश में निकले और इन लोगों ने सेना के वाहनों को घेर लिया। इस दौरान हुई धक्का मुक्की और झड़प में एक सैनिक मारा गया और सेना के वाहन में आग लगा दी गई। इसके बाद सैनिकों की आत्मरक्षा की गई। गोलीबारी में सात और लोगों की जान चली गई है, जिसके बाद मामला गंभीर होता हुआ नजर आया और हिंसा कहीं ना कहीं होती हुई नजर आई है। तो नागालैंड में सुरक्षा बलों की गोलीबारी में चौदह लोगों के मारे जाने का मुद्दा आज संसद में भी उठ सकता है और हंगामा हो सकता है। विपक्ष पूरी तैयारी के साथ सरकार को घेर सकता है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और पार्टी नेता राहुल गांधी ने रविवार को ही सरकार पर सवाल उठाए थे और पूछा था कि गृह मंत्रालय क्या कर रहा है। उनके अलावा कई और नेताओं ने भी नागालैंड की इस घटना पर प्रतिक्रिया दी थी। ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी भी अपना प्रतिनिधिमंडल नागालैंड भेज रही है। टीएमसी भी संसद में केंद्र सरकार को घेर सकती है।